hello friends, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये पालक की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी, जिसमें एक ही सब्जी में आपको कई तरह की सब्जी का स्वाद मिलेगा। वैसे भी पालक हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और आयरन से भरपूर होता है। बच्चे हों या बड़े, सभी को पालक ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और सर्दियों में वैसे भी बहुत अच्छा आता है। तो देर न करते हुए चलिए देखते हैं रेसिपी को। पसंद आएगी तो share like ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो subscribe करना मत भूलिएगा। तो इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने करीब आधा किलो पालक ले लिया और इसकी जो मोटी बड़ी डंडियाँ थी उनको तोड़ लिया है, जो सॉफ्ट डंडियाँ हैं उनको रहने दिया है। अभी एक भगोना गैस पर रखा, उसमें रखा दो ग्लास के करीब पानी और बिल्कुल एक छोटा चम्मच चीनी मैंने डाल दी और उसमें जैसे ही पानी में उबाला आए इस पालक को आपको डाल देना है और बस अब हमें इस पालक को सिर्फ दो मिनट पकाना है। मतलब ये समझिए हल्का सा ब्लांच जैसा करना है, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि ज़्यादा कुक करेंगे तो पालक का जो ग्रीन कलर है वो चला जाता है। तो इसीलिए मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी डाली जिससे पालक का ग्रीन कलर बना रहे। तो देखिए दो मिनट हमने इसे पकाया और दो मिनट में ये सॉफ्ट हो चुका है। तो तुरंत ही आप किसी स्ट्रेनर में निकाल कर इसे तुरंत ही ठंडे पानी में धो लें जिससे इसका cooking प्रोसेस रुक जाए। तो देखिए मैंने पालक को तुरंत ही ठंडे पानी में धो लिया था, काफ़ी अच्छे से ये पक चुका है। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा पालक अलग कर दें। तो अब हमें इसमें सब्जी में दो तरीके से पालक को डालना है। तो आधे पालक को मैंने प्यूरी में बना लिया और जो आधा पालक था उसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो देखिए पालक हमारा रेडी है। अब गैस पर रख ली मैंने एक कढ़ाई और इसमें मैंने डाल दिया दो चम्मच के करीब सरसों का तेल। जैसे ही तेल गर्म हुआ थोड़ा सा हींग डाला, आधा चम्मच जीरा डाला और जीरे के तड़कते ही मैंने इसमें डाल दिया एक चम्मच कुटा हुआ अदरक। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अदरक का। और अदरक के भूनते ही दो मीडियम साइज़ की प्याज ली जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था। अब प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन होने तक भून लेना है। जब लगे कि हमारी आधी प्याज लगभग भुन चुकी है तो आप इसमें डाल दें एक छोटा चम्मच बेसन का और बेसन को भी डालकर प्याज के साथ भून लें। आधी प्याज भुनने के बाद ही बेसन डालें जिससे बेसन भी अच्छे से भुन जाए और हमारी प्याज भी भुन जाए। तो देखिए इस तरीके से चलाते हुए आपको भून लेना है जब तक बेसन भी अच्छे से भुन ना जाए। अब इसी समय मैंने इसमें डाल दी दो कटी हुई हरी मिर्चें। तो देखिए आप देख सकते हैं प्याज हल्की गोल्डन हो चुकी है। अब इसमें डाल दिया मैंने एक टमाटर जिसे बारीक बारीक कट कर लिया था। थोड़ा सा नमक डाल दें, एक चम्मच धनिया पाउडर और वन फोर चम्मच हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर डालने से इस तरह की ग्रीन सब्जियों का जो कलर है वो बहुत ही सुंदर ग्रीन आता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी का। इसका फ्लेवर इस सब्जी में बहुत ही अच्छा आएगा।
और अब सारी चीज़ों को अच्छे से पका लेना है हमें जब तक कि सारा मसाला अच्छे से पक ना जाए। बिल्कुल थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल दूँगी जिससे जो मसाला है वो जले नहीं और हमारे टमाटर भी काफ़ी अच्छे से गल जाएँ। तो देखिए दो ही मिनट के अंदर मसाला काफ़ी अच्छे से पक चुका है। अब इसमें आप डाल दें पहले कटा हुआ पालक और कटा हुए पालक को अच्छे से मिक्स करें सारे मसाले के साथ। और मिक्स होने के बाद इसी समय इसमें डाल दें जो हमने प्यूरी करके रखी थी पालक की वो, और उसको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। तो देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर अभी से हमारी सब्जी का नज़र आ रहा है। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से मैं जार धोकर पानी डाल दूँगी, मतलब जैसी भी कंसिस्टेंसी आपको सब्जी की रखनी है उतना ही पानी आप इसमें डाल दें। तो मैं इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाने वाली हूँ। और आधा छोटे चम्मच चिल्ली फ्लेक्स और आधा चम्मच गरम मसाला मैंने ऐड कर दिया है, इसे भी कर लें मिक्स। तो हमारा जो पालक वगैरह है वो काफ़ी अच्छे से पक कर रेडी था पहले से ही। और अब इसमें मैंने डाल दिया 100 ग्राम पनीर, जिसे मैंने बहुत ही छोटे-छोटे से टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं कितने छोटे-छोटे पीसेस मैंने कट किए थे। बस अब इस सब्जी को आपको ढककर दो से तीन मिनट पकाना है, जिससे पनीर के अंदर जो पालक का पूरा फ्लेवर है वो आ जाए। तो देखिए दो तीन मिनट में ही हमारी सब्जी जो है पककर रेडी हो चुकी है। बहुत ज़्यादा ना पकाएं वरना इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो अब इसके ऊपर लगाते हैं एक तड़का। तो मैंने दो छोटे चम्मच घी एक तड़का पैन में डाल दिया है। घी का तड़का बहुत ही अच्छा लगता है। और जैसे ये गर्म हो इसमें एक पिंच हींग डाल दें। और आठ से दस कलियाँ मैंने लहसुन की ले ली, जिन्हें मैंने बारीक बारीक कट कर दिया था। और इस लहसुन का अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। इसमें डाल दी दो सूखी लाल मिर्ची और एक चम्मच सफ़ेद तिल। तिल और सूखी मिर्चों को बाद में डालें जब लहसुन अच्छे से भुना नज़र आने लगे। तो देखिए सारी चीज़ें भुन चुकी हैं और अब इस तड़के को आप अपनी सब्जी के ऊपर फैला दें और दो मिनट के लिए ढक दें, जिससे तड़के का फ्लेवर सब्जी में आ जाएगा। तो लीजिए दोस्तों, हमारी बहुत ही चटपटी सी सब्जी तैयार है। थोड़ा सा ग्रेट करके पनीर ऊपर से मैंने डाल दिया, जिससे दिखने में और भी अट्रैक्टिव नज़र आएगी। तो चलिए कर लेते हैं सर्व। तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी सब्जी हमारी बनकर तैयार हुई है। आप इसे रोटी, पराठा, नान जिसके साथ भी चाहे एंजॉय कर सकते हैं। इस एक सब्जी में ही आपको palak paneer, lasooni palak, कई सब्जियों का टेस्ट मिलेगा। तो अगर आपको मेरा ये तरीका यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी बनाइए टेस्टी सी पालक की सब्जी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।